दोश्टनों मस्कार आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में इस वीडियो में आप पढ़ेंगे संस्कृत ग्रामर का बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक जिससे लगभग सभी परिच्छों में प्रशन पूछे जाते हैं जिस भी परिच्छा में आप संस्कृत के अगर आपने इसके पहले पार्ट वर्ण नहीं देखा है जिसमें इमने स्वर और बिंजन और से संब्दित प्रश्ण भी कराए हैं तो इसका लिंक उपर आई बटन में प्लेस कर रहा है क्लिक करके देखें नीचे डिस्क्रिप्शन बाक्स में इसका लिंक मिल जाएगा अ पहले आपको थेओरी कराई जाएगी फिर उससे संबंदित लगबग आपको 40-50 प्रश्ण कराए जाएगे तो वीडियो थोड़ा सा बड़ा जरूर होगा लेकिन आपका टॉपिक क्लियर हो जाएगा बैतर होगा कि आप कॉपी पिलने करके बैठें और important point को note करते चलें व कोई भी चीज हम खाते हैं खटी है मीठी किसे पता चलते हैं जीब की दौरा तो जीब यानी मुक के जिस भाग का इस पर्स करती है उन्ही स्थानों को उच्टरे स्थान जाएगे थीग होते हैं ठीक है जितने भी सूत्र हम आपको बता रहे हैं उनको नोट करिए और याद करिए एक बार में याद नहीं होंगे तीन से चार बार उनको लिखिए बोलिए प्रैक्टिस करिए याद हो जाएंगे ठीक है जैसे यहाँ पर हम पहले की बात करें कंठ वर्णे का सूत्र आपको याद रखना है अकुह विसर्जनियानाम कंठ अगर आप सूत्र यह याद कर लेते हैं तो उच्चारण स्थान से आपका कोई भी प्रश्न गलत नहीं होगा अब देखे सूत्र की ब्याख्याम कर रहे हैं पर क्या लिखा हुआ है अकुह विसर्जनियानाम कंठ तो कंठ क्य यहाँ पर है इस सूत्र में कंठ क्या है उच्चारण स्थान है ठीक है अर्थात कंठ से उच्चारत होने वाले वर्ण को हम क्या कहते हैं कंठ वर्ण कहते हैं अब अकुह लिखा है तो अकुह का मतलब क्या हुआ आ और चोटा आ और बड़ा आ मतलब चोटा आ और बड़ा दो हो गए इसके इलावा कूह लिखा है तो का से आपका क्या हो जाएगा कावर्ग कावर्ग में कौन कौन से आते हैं का खा गा घा ठीक है ये लिए जाएंगे और विसर्ग क्योंकि यहाँ पर लिखा है ना विसर्जनिया नाम कंठा तो अकूह में क्या है हा भी है तो अगर आप से प्रश्न पर पूछेगा कि हा का उच्छरण स्थान क्या है तो तुरंत आपके माइन में सूत्र क्लिक करेगा कि अक्कोह विसर्जनिया नाम कंठार था तो हा का उच्छरण स्थान भी कंठ से ही होगा और छोटा आ और बड़ा आ और काव वर्ग तो इनका उच्चलर इस्थान किस से होगा, कंट से होगा, विसरक भी आपको इसमें ध्यान रखरा है, हमने हाइलाइट कर दिया, दूसरा सूतर आपको कौन सा याद करना है इचुई सानाम तालू हमारे साथ बोलिए बोलिए इचुई सानायाम तालू तालू क्या हो गया आपका यहाँ पे तो तालू हो गया आपका उच्चारित होते हैं उनको हम तालब बिवन कहते हैं तो सुरुवात में आपने क्या देखा ए लगा है वहाँ पे क्या था आ था तो हमने छोटा और बड़ा दोनों ले लिया था यहाँ पे ए है तो हम क्या करेंगे छोटी ए और बड़ी दोनों ले ले लेंगे उसके बाद चा है चुई लिखा है ना तो चा चा का मतलब चा वर्ग आ जाएगा ठीक है चा का मतलब चावर्ग उसके बाद क्या था उपर वाले में हा था गंठ से यहां पर क्या है या है या भी हमने ले लिया ठीक उसके बाद क्या है सा तो सा भी हमने ले लिया तो इतने वर्ण इसके अंतरगत आएंगे सूत्र क्या है इचुई सानायाम तालू उपर क्या था अकुह विसर्जनिया नाम कंठा साथी साथ बोलिए तभी आपको याद होगा आप सोच रहें कि ऐसे लिखने याद हो जाएगा नहीं बोलना पड़ेगा आपको मुक से उच्चारिद करिए सुरवात में कठिना ही होगी पिर दिर दिर आप बोलने लगेंगे अकुह विसर्जनिया नाम कंठा छोटा बड़ा कावर्ग और हा और विशर्ग विसर्जनिया नाम कंठा है ना तो उपर आला आपको याद हो गया होगा अब तालू तो तालब बिवर्ण इसमें कौन कौन से इचुई शानायाम तालू छोटी इ बड़ी इ चुई था तो चावर्ग हो गया चुई में या है तो या भी हमने ले लिया और शानायाम तो साह हमने ले लिया शाह ये वाला लेना है आपको ध्यान रखना है याद हुआ कि नहीं होगा भी कॉश्चन कराएंगे टेस्ट के रूप में कॉश्चन कराएंगे आपको गलत नहीं होना चाहिए आपका उत्तर तीसरा सूत्र में क्या याद करना है रिटू रशानाम मूर्धा तो जो लाश्ट में लिखा होता है वो क्या होता है उचाड स्थान होता है अर्थात जिन वर्णों का उचाड स्थान मूर्धा है उन्हें हम क्या कहते है मूर्धन्य वर्ण कहते है अब सूत्र में सबसे पहले क्या है रिसी तो रिसी आपको छोटी बड़ी दोनों लेनी है यहाँ पे लिखने में विलकुल एक जैसे लग रहा है लेगिन आपको ध्यान रखना यह चोटा बड़ा दोनों है यह दो बार लिखा गया है इसके बार रिशी रिशी हो गया इसके बार क्या है टुर का मतलब है तावर्ग तावर्ग और रा है तो यहाँ पे हम रा ले लेंगे और शा था यहाँ पे शाणा राम तो सा हमने ये वाला लिये इस बार कौन सा सा लिये हमने ये वाला हमारे साथ बोलिए शूत्र रिटु रशाणाम मूर्धा फिर से बोलिए रिटु रशानाम मूर्धा रिसे रिसी दोनो टुर है तो टा वर्ग फिर क्या है रशा है तो रा और शा सा से सटकोड़वारा सा ये आप क्या जाएंगे मूर्धन्य वर्ण के इंतरगा question आप से पूछेगा कि टा का उचरण स्थान क्या है तो आप तुरंत सूत्र याद करिएगा रिटु रशानाम मूर्धा ठीक है अकोज सर्जनियाम कंठा ऐसे आपको याद होंगे चौथा सूत्र क्या कहता है यहाँ पे दंत दंता लिखा है सूत्र क्या है री ये क्या है री बोलिए साथ में बोलिए री तुलसा नाम दंता है री तुलसा नाम दंता है री तुलसा नाम दंता है चार बार बोलिए कम से कम तो दंता है क्या हो गया यह आपका उचरण स्थान हो गया अर्था तो जिन वर्णों का उचरण दात से होता है उन्हें हम दंतेवन कहते हैं शुरुवात में क्या था ली तो यहां पे हमने ली ले लिया फिर क्या है तुलसा नाम हमने बताया क्या तुलसा नाम तो तावर्ग हो गया इसमें फिर तावर्ग के बाद क्या है लसा नाम तो ला हमने ले लिया फिर क्या है सा है सा नाम है ना यहां पे दे कमेंट से लाइक से कोई पैसा नहीं मिलता अगर आप कमेंट करते तो हमें लगता है कि हां हमारी महनत आप तक पहुंच रही और आपको वीडियो पसंद आ रहा है को समझ में आ रही चीज़े बहुत सारी लोग कमेंट करते हैं अच्छा लगता है उनका रिपलाई भी हम देत हैं ठीक है तो दांत वाले आपको याद हो गए सूत्र एक बाद फिर से सारे सूत्र बोली है हमारे साथ अकुह विसर्जनिया नाम कंठा यानि छोटा आ बड़ा आ कावर्ग फिर देखिए अकुह विसर्जनिया नाम कंठा छोटा आ बड़ा कावर्ग अकुह फिर हा कुह ह तो हा फिर क्या है विसर्जनिया नाम तो विसर्ग हो गया ये अको विसर्जनिया नम कंठा फिर क्या था आपने दूसरा सूतर क्या पढ़ाता है यहां पे इचुई सनायाम तालू तो छोटी इ बड़ी इ चुई था तो चावर्ग और शा शल्यम वाला सा ठीक है फिर क्या थ इचुई शनायाम इचुई शानाम ठीक है इचुई शानाम तो यहाँ पे शा हमने ले लिया और या था तो हमने या भी ले लिया दूसरा आपको याद हुआ तीसरा फिर से देखिए रिटु रशानाम मोरधा तो रिसे रिसी दोनों ले लिजे टावर्ग ले लीजिए रा ले लीजिए और सा से सट कोड ले लीजिए तो ये आपके हो जाएंगे मुर्धन्ने वाले दंत में आपने क्या पढ़ा री तुलसा नाम दंता है तो ता से तावर्ग हो गया ला से ला हो गया और सा सोयम में सा है तो इतने आपको चार याद हो ग तो गलत हो जाएगा उपू पदमा निया नाम ओष्ठो तो उपू पदमा निया नाम ओष्ठो उपू पदमा निया नाम ओष्ठो अर्थात सूत्र को जितने जादा बार आप बोलेंगे उतना जल्दी आपको यादूँगा उपू पदमा निया नाम ओष्ठो अर्थात जो पावर्ग, फिर पु छोटावू, बड़ावू, फिर पु है ना तो पु में हमने क्या ले लिया जैसे अकूह में क्या था तो हमने का वर्ग ले लिया था इसी तरीके से यहां पे पू है तो हम पावर्ग ले लेंगे छोटा हूँ बढ़ा हूँ और पावर्ग ठीक है इनका ओच्छर रिस्थान किसे होगा ओच्छ से बोल करके देखिए पावर्ग बोलिए पाफा बाबामा दोनों लिप्स आपके जो है ओच्छ आपस में टच हो रहे हैं से दूंगे याम गणना नाम नासीकाचा तो इया का मतलब काया है इसमें जो वर्ग आपने पढ़े ना का वर्ग करने पढ़ा होगा पढ़े फिरन वर्ग लोच्छ अन्तिम अच्छर होते हैं ये लिएम पंढ़ते हैं र्वाषट कि अंगओ जो होते हैं वर्गों के जो अंतिम वल्ण कहा जा रहा है जिन वलडों का उच्छारड स्थान नाक है नाशिकाचा मतलब नाक वह नासिक के वल्ण कहलाँ इन्मे कौन-कौन से आएंगे अंतिम वाले बता दिया नहीं अपको हर वर्ग का अंतिम वल्ण काखा गगांगा तो इस प्रकार से आपको याद रखना है अंतिम वाले आएंगे इसमें अगला सूत्र याद करिएगा यहाँ पे जिव्या मूला हाँ सूत्र क्या है जिवया मूलम अर्थात जिवया मूलम वल्णों का उचार इस्थान क्या होगा जिवया मूल यह बहुत rare case में पूछा जाधा तर प्रशन आपके कंठ और मूर्धन यही सब पूछे आते हैं तालुवाले ठीक है फिर भी आपको जानकारी होनी चाहिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि का और खा लिखा है कैसे का और खा के पहले ऐसे जो बना होता है यह होता है जिव्यामूल आगे बात करते हैं मैं आपके कंठ तालब विवर्ण तो कंठ तालब का मतलब क्या हुआ इसका सूत्र क्या है एदवतो कंठ तालू अर्थात जिन वर्णों का उचलर कंठ और तालू दोने सुहो कंठ तालब विवर्ण मतलब कंठ और तालू दोनों का ही प्रियोग हो बोलते समय वे कहलाते हैं कंठ तालब विवन इसमें कौन-कौन सा आता है ए और आए अगला सूतर है ओदवतो कंठोष्ठम मतलब क्या हुआ इसका कंठोष्ठम का मतलब क्या हुआ कंठ और उष्ठ यहाँ पर क्या था कंठ और तालू था तो इसको क्या क्या कहा गया कंठ तालू यह मतलब कंठ और ओष्ट से बोले जाएंगे इसमें कौन कौन से आते हैं और और प्रश्ण ऐसे पूछा जाता है निम्नलिखित में से किस वर्ण का उच्छार इस्थान कंठोष्ट कंठोष्ट है तो आपको ध्यान रखना है दो होते हैं और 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 या फिर ऐसे प्रश्ण भूल जाएंगे स्करिवीजन भी करिएगा दंतोष्ट तो दंत और ओष्ट मतलब दंत और ओष्ट से जो बोले जाएं वे होते हैं दंतोष्ट वर्ण इसका सूत्र क्या है वकारस से दंतोष्ट हम वकारस से दंतोष्ट हम इनमें कौन कौन से वर्ण आते हैं इसकी जानका चोटा आ बड़ा आ फिर क्या था कुह तो कुह में आपका का आ जाता है का का मतलब का वर्ग तो का वर्ग में आपका कौन कौन सा आ जाएगा का खागा अंगा और अकुह था तो हा वर्ग और विसर्ज था तो यहां पर विसर्ग लिखा हुआ है दूसरा सूतर क्या था कि ऐसे ही मुर्धन्य का हमने आपको सूत्र बताया था मुर्धन्य का शूत्र क्या था रिटू रशानाम मूर्धा तो रिसे रिसी आ गई दोनो ठीक है उसके बाद क्या है टा था रिटू रशानाम तो टावर्ग आ गया पूरा फिर क्या है रशा तो रा हो गया और सा हो गया तो ये आपका इस तरीके से याद करना है आपको दंत में आपका क्या सूत्र था याद करिए ली तुलसा नाम दंता तो ली हो गया तुलसा नाम था तो तावर्ग हो गया तुलसा तो ला और सा हो गया ठीक है ओस्ट में कौन कौन से आ जाएंगे तो पापा बाबा मा आपने आपको बताया था कि बोल करके आप देखिए और छोटा हूँ और बड़ा हूँ नासिका अनुश्वार आप जानते हैं जो आप ऐसे बिंदी लगाते हैं जैसे आप लिखते हैं अंक है ना तो ये हो गया आपका नासिका कंठ तालू में दो आ जा हा तो यहां पर क्या आ रहा है वा वा रहा है न अर्थान दंत और यहां पहले आपको हँ एंगा ए आपको अलग से याद करने पड़ेंगे मूर्धा और नासिका से अड़ा ओष्ट और नासिका से मा दंत नासिका से ना जीवा मूलस ये जो का के पहले ऐसे उल्टा इस तरीके से दोनों तरीके से सी जो बनायाता ये होता है जीवा मूलियम आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा उच्छाररिस्थान सम्मंधित अब आपको हम questions कराते हैं यहाँ पर एक एक शलूक लिखा हुआ है कहा जा रहा है अश्टव इस्थानानी वरना नाम उरहकंठ सिरस्त था जिवामूलम चा दंतश्च नासिको उष्ठ चा तालूचा मतलब इसका मतलब यह हुआ कि जो उच्छाररिस्थान होते हैं कितने होते हैं आठ कुल उच्छाररिस्थान हैं उरह, कंठ, मूर्धा, जिवामूल, दंत, नासिका, ओष्ठ और तालूचा हाला कि कहा जा रहा है कि उच्छाररिस्थान और प्रेत्न को आश्ठा, इधाई, सूत्रों में नहीं बताया गया है पालिनी सिक्छा दिक्रंतों में उच्छाररिस्थान आठ प्रकार के माने गया है जो कि हमने आपको सुरवात में ही बताये थी सबसे पहली श्लाइड में आपने देखा था कि वर्णों के उच्छार स्थान, आठ होते, कंठ, तालू, मुर्धा, दंत, ओष्ट, नासिक, जिवया और उरह फिर से एक बार आप नज़र डालिए, इस टेबल के माध्यम से आपको थोड़ा साओर आसानी रहेगी ठीक है, टेबल में देखे क्या कहा जा रहा है अकुवी सरजनिया नाम कंठा सूत्र पताया, दूसरा आपको बताया, इचुई सानायम तालू, तीसरा बताया, रिटुर शानाम मुर्धा, चोथा बताया, आपको रिटूल सा नाम दंता, पाच्वा आपको बताया, उपूप मद्यिया नाम, औस्ठोचा, अर्थात हो जाएगा ताल हुथा तो यहाँ पे ताल हो जाएगा चाहिए यहाँ से आपको एक जानकारी और मिल रही होगी आप देख पाएंगर तो यहाँ पर क्या कहा जा रहा है शुरवास से देखिए कि छोटा और बड़ा यह कुल अठारा प्रकार की होते हैं जब आप यूजी सी नेट वेगरा यहाँ डीपली पढ़ेंगे टीजी टीटी पीजीटी तब आपको पढ़ा जाएगा अठारा प्रकार का होता है यह आ इसी प्रकार से छोटी ई और बड़ी यह अठारा प्रकार की होती है रीसे रीसी भी यह अठारा प्रकार का होता है ठीक है यह आपके सले बड़ा वीडियो हो रहा है लाइक आपने किया नहीं है कर दीजिएगा कमेंट जरूर करिएगा कमेंट से बहुत मोटिवेशन मिलता है तो पहला प्रशन है आपके सामने मुख के जिस भाग से जिस वर्ण का उच्छर किया जाता है वही उस वर्ण का क्या होता है प्रेतन स्थान होता है उच्छर स्थान होता है समर्णी होता है और फिर मुख स्थान होता है पहला प्रशन आपके सामने उत्तर जाएगा यहाँ पे option number B के साथ उसको हम क्या कहते हैं उच्चारण स्थान कहते हैं दूसरा प्रशन पाड़िनी सिक्षा नुशार संस्कृत वर्णवाला में उच्चारण स्थानों के संख्या कितनी है question number 2 आपके सामने जश्च अभी हमने आपको बताया तो आठ है उच्चारण स्थान जल्दी से कमेंट में वीडियो को रोकिए और नाम लिखी आठों के हमने आपको पढ़ाया ना आठों के नाम लिखी है अश्टव इस्थानीन वर्णा नाम मुरह कंठा सिरस्तता जिवय मूलम चा दंतश्च नासिका उश्ठम चा तालुचा ये लच्छड किसका है प्रत्याहार का है वाह प्रेत्न का है ब्यांतर प्रेत्न का है अगले वीडियो में आपको प्रेत्न और उनके प्रकार पढ़ा गया जाएगा तीस रा प्रषण आपके आपके सामने किससे संबंदित है लगा इस्थान से कि आपने पूर प्रशन में भी पढ़ा है option number C आपने लगाया था तो तीसरे प्रशन का अंसर जाएगा option number A के साथ देखिए theory को type करना questions को बनाना type करना record करना महनत तो लगती है इसलिए जो क्या है paid course की इसलिए demand बढ़ती है क्योंकि free की value तनी नहीं होती है तो इसलिए आप support करेंगे अगर तो यह complete आपका course कराया जाएगा संस्कृत का बिलकुल free में विसर्ग का उच्चर्ड स्थान माना जाता है तो शूत्रयाद करिए सूत्रयाद करिए अकुह विसर्जनियानाम कंठा कंठा जाएगा विसर्जनियानाम कंठा तो यहाँ पर option number b सही होगा question number 5 वकार का उच्चर्ड स्थान क्या है कंठोष्टम दंतोष्ट कंठ तालू उपरियुक्त सभी question number 5 याद करिए वकार का उच्चर्ड इस्थान क्या है तो दंतोष्ट हो जाएगा यहाँ पे option number B के साथ जाएगा अगला प्रशन देखिए इन में से दो कंठे वर्ण है कंठे वर्ण कौन कौन से होंगे जो कंठे से बोले जाएगे तो अकुह विसरजनिया नाम कंठा अकुह में आ रहा है आ और आ और का वर्ण तो का वर्ण में आपका क्या आता है का खा गा गा और यहाँ पर आपको पहले option में मिल ला है गा और गा तो अंसर जाएगा पहले option के साथ अगला प्रशन देखिए वर्ण की वर्ण के उत्पत्ति का इस्थान है अश्ट पंच सट या फिर सब्त सात्वा प्रशन आपके सामने question number 7 आपके सामने सही जवाब क्या मिलेगा आपके आठ है आपने अभी अभी पढ़े है तो इसका अंसर जाएगा option number A के साथ question number 8 उच्चारण स्थान की द्रश्टी से या वर्ण कौन सा है सूत्र सब भी याद करिए sequence में अकुह विसरजनिया नाम कंठा इसके बाद आपने कौन सा पढ़ा था सूत्र जल्दी से याद करिए और देखिए किसमे या आ रहा है इच्चुई सनायाम तालू याद आया question number 8 तो आंसर क्या जाएगा तालब बे इच्चुई ई और ई चावर्ग और या था तो या आ जाता है इसमें तालू आपने सूत्र पढ़ा था तालू का मतलब है तालब बे question number 9 अनुस्वार का चारण स्थान क्या होगा अनुश्वार याद करिए कौन सा सूत्र आपने पढ़ा था question number 9 अंसर जाएगा नासिका या अंगण नानाम नासिका चा तो यहाँ भी answer जाएगा option number D के साथ कौन सा वैसे भी आप क्या पढ़ते हैं कौन सा वर्ण मूर्धा से उच्चारित होता है मूर्धा वाला सूत्र याद करिए कि कौन सा सूत्र था मूर्धा वाला तो आपने सूत्र पढ़ाता ना रिटू रशाना मूर्धा question number 10 आपके सामने उत्तर जाएगा यहाँ पे पकार पकार का मतलब समझ रहा है ना चमेताम question number 10 दिखेगा यहाँ पे पूछ रहा था कौन सा वर्ण मूर्धा से उच्चारित होता है तो यहाँ पे थोड़ा सा तुर्टी हुई है टाइपिंग में यहाँ पे पकार नहीं होगा शकार होगा क्योंकि हमने सूत्र को पढ़ा है ना शकार रिटू रशाना मूर्धा पढ़ा है ना तो शकार होगा यहाँ पे शामन का उच्चार जो है मूर्धा से होता है अंसर जाएगा डी के साथ अगला प्रशन देखेगा E का उच्चाड़ स्थान क्या है तो आपने शूतर रियाद करिए इचुय सानाम तालूह तालूह आ रहा है ने लाष्ट में तो उत्तर जाएगा option number B के साथ कितना असान लग रहा होगा आपको आप ही बताइए असान लग रहे ही ने संस्कृत question number 12 देखेगा अनुनासिक वर्णों का उच्चाड़ स्थान क्या होता है question number 12 मुख नासिका उत्तर जाएगा option number D के साथ अनुनासिक में जो लाष्ट प्रत्य एक वर्ग का आखरी इच्छर आता जैसे काखा गागा लाष्ट में क्या आता अंगा या रा ये जो है नासिका से बोले जाती है उत्तर जाएगा D के साथ ली वर्ग का उच्चाड़ स्थान क्या है तो ली तुलसा नाम ली तुलसा नाम क्या होता है सूत्र ली तुलसा नाम दंता तो अंसर जाएगा option number D के साथ अगला देखे question number 14 का और खा जिवया मूल वर्डों का उच्चाड़ स्थान क्या होगा question number 14 तो जिवया मूलम का और खा जिवया मूलम वर्डों का उच्चाड़ स्थान होगा जिवया मूलम अंसर जाएगा D के साथ पा और फा उप उप पदमानिय वर्णों का उच्छरड़ स्थान क्या होगा पा और फा पंद्रमा प्रशना आपकी सामने तो ओश्ठ होगा यहाँ पे सूत्र आपको याद करिए question number 15 के लिए answer जाएगा option number B के साथ शा का उच्चारणिस्थान क्या है question number 16 याद करिए शूत्र इचुई सानाम तालू तो E, E और चावर्ग ठीक है और शा ये तालू से बोले जाते हैं तो यहाँ पर अंसर जाएगा प्रश्ण सेंग्या 17 है आपके सामने यहाँ पर शाही कर लिजेगा यहाँ पर ला होगा ठीक है और प्रश्ण आप से पूछ रहा है कि दंत से उच्चरित होता है तो आपने शूत्र पढ़ा है ना याद करिए लितुलसानाम दंता तो री हो जाता है यह वाला री और ता वर्ग ठीक है और ला तो यहाँ पे आंसर आएगा option number C के साथ यहाँ पे correction कर लिजेगा ला होगा 17 का C option भा नहीं होगा निम्लिकित में से कौन सी ओष्ट दोने नहीं है तो पा फा बा भा मा यह होता है वर्ग पा वर्ग जो होता है वो ओष्ट से चारित होता है तो यहाँ पे 18 का आपका option number 4 दिया है यह ओष्ट से सम्मंदित नहीं है आंसर जाएगा option number E के साथ question number 19 देखिए ली तुलसा नाम दंता हर एक्तिस्थान की पूर्थ करिए तो ली तुलसा नाम दंता है तो हम भोल ही गए है यहाँ पे आंसर जाएगा option number A के साथ question number 20 देखिएगा रीटू रशा नाम सूत्र किसका है किस से सम्मंदित है तो रीटू रशा नाम बोलिए बोलिए साथ में बोलिए मूर्धा तो अंसर जाएगा option number C के साथ लाइब जुड़े हैं जितने लोग बहुत बहुत शौगत है आप सब का question number 21 देखिएगा यहाँ पे कंठोष्ट वन कौन से होंगे जो कंठ और ओष्ट से बोले जाएए बोल करके देखिए तो यह हो जाएगे आपके O और O 22 प्रश्ण देखिएगा यहाँ पे आपको सुमेलित करना है कैसे सुमेलित करेंगे कावर्ग सुत्रयाद करिए अकुह विसरजनियानाम कंठा तो यह कंठ से हो जाएगा दूसरा है चावर्ग ये चुई शनायाम तालू तो यह हो जाएगा इससे फिर क्या है टावर्ग है तो रिटू रशनाम मूर्धा तो यह इससे हो जाएगा अब तावर्ग बचा यहाँ पे पता ही किससे मिलाएंगे हम पावर्ग तो आप जानते हैं पाफ़ा भाभा मा किस से हो जाएगा ओष्ट से हो जाएगा अब आपके पास बच रहें कौन कौन से तावर्ग एक ही बच रहें तो एक बच रहें एक option देखिए कौन सा छूट रहें ठीक है दंता रिटूल शानाम तो आपने सूत्र पढ़ेना है लीतुलसानाम दंता तो तावर्ग किसमी हो जाएगा दंत से कावर्ग आपका कंट से चावर्ग आपका इचुशनायम तालू से टावर्ग इचुशनायम ये किस से जाएगा और पावर्ग आपका ओठ से पता ही है ठीके तो आपको सभी पता ह आप आराम से सुमेलित कर ले जाएंगे यहाँ पे इसके options दिये हुए हैं तो question number आपका था 22 और इसका answer आप लिखेंगे कैसे हमीं बता देते हैं आपको comment में नहीं लिखना है आपको पहला option जाएगा का से 5 को मिलाया हमने ठीक है थोड़ा सा यहाँ पे options में दिक्कत आ रही ह एक पास हम अगली बार लिख करके इसको आपको फिर से करा देंगे पंचमाच्छों में या अंगा या रा नामा अपने अपने वर्गों के यतरिक तो उच्छार्ण स्थान होता है कंठ मूर्धा दंत नासिका question number 23 तो अंसर जाएगा यहाँ पे नासिका के साथ option number D सही होग अयोग वाह अनुश्वार विसर्ग जिवया मूली उपद मानी वर्गों का क्रमशाह उच्छार्ण स्थान क्या होगा तो अनुश्वार का उच्छार्ण स्थान क्या होता है अनुश्वार का उच्छार्ण स्थान होता है नासिका अब नासिका वाले option पकड़िए नासिका इसमें भी है, मतलब दो गलत हो गए, दो गलत हो गए, तो अब देखना है यहाँ पर आपको अनुश्वार के बाद क्या दिया है, विशर्ग तो आपने पढ़ा है ना, अकुह भी सरजनिया नाम कंठा, यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक है है, कंठा होगा सब जगे, ठीक है जहाँ पर काट काट लिखाए कंठा है तो इस तरीके से जब आप मैच करेंगे तो यहाँ पर पहला option इसका सही होगा कंठा लिखाएगे सुमेलित नहीं है आपसे पूछा जा रहा है सुमेलित नहीं है question number 25 तो A और A यह तो सुमेलित है क्योंकि A और A दिया है कंठ ताल दोनों से उचरित होते है यह भी सही है यह भी सही है वकारोस दंतोष्ठोच आपने सूतर पढ़ा होगा 25 का जो गलत मिला है यह है कंठ क्योंकि जिवय मूल का उचर कंठ से नहीं होता है ठीक है answer जाएगा option number D के साथ असुद्ध युग्म कौन सा है यहाँ पे अशुद्ध बताईए तो जिवय मूल का जिवय मूल से होता है उचरिस्थान जो आपने अभी यहाँ पर पढ़ा है ठीक है इसका किस्से होता यह तो सही है मिला लीजे इसको असुद्ध यहाँ पर पूछ रहा है मतलब E तक दिये हैं एक कोई ना कोई यहां पर गलत होगा कौन सा गलत होगा यहां आपको मैच करना तो अकूर भी सब्सक्राइब कंठा आपने पढ़ा है यह भी सही है ठीक है अनुश्वार वाला भी सही है तो गलत कौन सा है फिर यहां पर कौश्चन नमबर 26 में यहां पर दिया है अनुश्वार पंचमाच्छर मूर्धा जबकि होता किस से है नासिक से होता है ना मतलब तो यहां पर यही गलत दिया है अर्थात इस प्रेशन का अंसर जाएगा D बाकी पांच चार आपके यह सही दिये हुई है अंसर जाएगा E के साथ नासिका से उचारित होते है अनुश्वार पंचमाच्छर उपरोग सभी देखे प्लास करते समय बहुत साउधानी रखते है फिर भी संस्क्रत की टाइपिंग इतनी टफ है कि थोड़ा सा मुस्किल हो जाता है क्वेश्चन को टाइप करना तो कहीं कहीं अगर तूटी होती तो इसके लिए माफी चाहेंगे अगले वीडियो में हम इंप्रूब्मेंट करने का पूरा-पूरा प्रयास करेंगे तो नासिका से यह सभी उचारित होते हैं अनुरासिक भी अनुश्वार भी और पंचमाच्छर जैसे हमने आपको बताया था ना काखा गागा अंगा आ जाता लाश्ट में यह आ जाता है तो यह सब जो है नासिका से उचारित होते हैं अंसर जाएगा उप्शन नमबर डी के साथ अन्तष्ठ यानि यवरला वर्गों का क्रमसा हुच्चारिस्थान क्या होगा कल हमने आपको पढ़ाया था स्वर और बेंजन अगर वीडियो नहीं देखा आपने तो इसका लिंक अभी यहाँ पर आपको मिल जाएगा जैसे ही आपको लाश्ट कॉश्चन दिखेगा वीडियो आ जाएगा क्लिक करके देख लीजेगा कॉश्चन नमर अठाइस तो यहाँ का आप मिला यह इच्चुई सनायाम तालू तालू मतलब पहले उप्शन जिसमें तालू है वही सही होगा क्योंकि आपने एक पकड़ लिया तो दो आप्शन आपके कट गए अब आपके पास दो आप्शन बचे हैं दूसरा देखिए वह तो वकारश्च दंतोस्ठोचा वाका भी आपने शूत्र पढ़ा है तो यहाँ पे अंसर जाएगा आप्शन नमर सी के साथ अगला देखिए उस्म बिंजन अब आपको यहाँ पे दो चीज़ें और पता चल गए कि अंतश्ट में कौन कौन आते हैं यह वर अला उस्मे कौन कौन से आते हैं शह सह सहा उस्म बिंजन का उचाड़ स्थान क्या होगा यहाँ पे एक जैसा नहीं यह अलग-अलग चाड़ स्थान एक ग्रुप तो बन गया है कि शा सा सा है इनको उश्म कहेंگे अब यह वाला सा किसमें आ रहा है एकूभ अलग-अलग देखना होगा यह भी किसमें आ रहा है अकूभी सरज्ट ने आम कंठा तो कंठ तो पक्का है यह मतलब ये नहीं होगा कि लाश्ट में हा है तो ये तो पक्का पता चल गया कि कंठ वाला ही सही होगा और हमने आपको बताया एचुशा नायाम तालू तो पहले option में क्या होना चाहिए था तालू होना चाहिए था अब किस option में पहले में तालू है लाश्ट में कंठ है तो वो है आपका option number B देखे शुरुआत में तालू है और लाश्ट में कंठ है तो अंसर जाएगा B के साथ question number 30 दिखिएगा घा धा जा भा इन चतुर्थ वर्णो का क्रमशा उच्छाड इस्थान क्या होगा तो काखा गागा ठीक है और यहाँ पे चाचा जा जाएगा चावाला नहीं है ताथ दध ठीक है तो यहाँ पे आपको देखना है कि इनका उच्छाड इस्थान क्या होगा क्रमशा question number 30 उत्तर जाएगा यहाँ पे किसके साथ बताइए देखिए यह तो आ गया कावर्ग में का गन्ठ सब में दिया है अब दूसरा देखिए यहाँ पे धा है भा किसके उंतरगत आएगा बोल करके देखिए तावर्ग किसके उंतरगत आता है अब ही बताईए ना तो सब आप पढ़ चुके है तो दंत से आता है न तो आंसर के क्या जाएगा इसका कंठ दंत ताल और ओ हमा ओष्ट से होता है पहला और आखरी अगर आप जान गए तब भी यहां पर आप कर ले जाएंगे option number C के साथ question number 31 देखेगा का वर्ण का उच्चारले स्थान क्या है बार बार देखिए आपको पढ़ा जा रहा है जिससे आप किस तरीके से किसी भी तरीके से प्रशन पूछा जाए आपका घलत ना हो तो अकुवी सरजनिया नाम कंठा answer जाएगा option number C के साथ question number 32 देखिए ता वर्ण का उच्चारले स्थान क्या है तो इचुई सनायाम तालू लेकिन यहां पर तो ता है तो ता वर्ण आपको देखना पड़ेगा हम तो चा वर्ण का सूत्र बोल गया है इचुई वाला अब यहां पर देखिए कौन सा सूत्र लगेगा question number 32 में question number 34 वकारस्य दंतोष्ठोष तो यहां पर पहला option सही होगा देखिए सूत्र बोलने का हम भी प्रयास कर रहे हैं कहीं कहीं पर हो सकता है उच्चारण में तूटी हो कोई संस्क्रस से हमने कोई PhD वगरा नहीं कर रखिए तो तूटियां होना स्वाभाविक हैं आप तक चीज जाठा है कि या अडा है यह भी तो देखिए सूत्र आपने पढ़ा रिटू रशाना मूर्धा तो इसमें कौन से वर्गा जाते हैं तो यहाँ पर यह यह वाला नहीं है यह अंतर दोनों में समझे यहाँ पर देखे डा के नीचे हलंत लगा है तो यहाँ पर आपका अंसर जाएगा कोश्चन नमबर 35 के लिए option number D संस्क्रत में यही तो ध्यान रखना है अगर यह इसके आगे लिखा होता तो इसका अंसर क्या होता नासिका वाला अगला प्रशन देखिए रीसे रीसी का उच्चारण स्थान क्या होगा डीटू रशाणाम बुलिए बुलिए हमाने साथ बुलिए मूर्धा तो अंसर जा है कंट से तालू से मुख नासिका से और दंत से कौश्चन नमबर 37 तो नासिका से होता है अंसर जाएगा C के साथ कौश्चन नमबर 38 देखिएगा तावर्ग का उच्चारण स्थान क्या है तावर्ग दंत हो जाएगा ऑप्शन नमबर C ओ वर्ड का उच्चारण स्थान क्या होगा तो ओ और ओ ये दो अलग से आपको पढ़ाय गये थे किसके उन्तर गताते हैं ये तो या आते हैं कंठ और ओष्ट दोनों से ही बोले आते हैं लाश्ट प्रशन इस क्लास का और इसका उतर आप लिखेंगे कमेंट बाक्स में यहाँ पर देखिए प्रीवीस क्लास का लिंक आ रहा है थमनिल बनके आ रहा है उसको आप टेच करिए क्लिक करेंगे वो प्ले हो तक जो भी सुपर टेट यूपी टेट रीट किसी भी परिच्छा की त्यारी कर रहे हैं